अगर आप रेगुलर नेक्सा की चाबियाँ देख रहे हो ना तो इसमें थोड़ा सा अंतर है। ये मेटल की एक एक्स्ट्रा स्ट्रिप आ गई है इसमें, ताकि आप इसको की रिंग में या की फॉब को कुछ इस तरीके से इस्तेमाल कर सकें, या आप किसी बॉटल को खोलने के लिए भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एक अच्छी डिटेलिंग जो मुझे लगी ना, या एड ऑन, ये वाइपर जेट्स हैं। और ये मतलब ऐसा नहीं है कि बस एम ही दे दिए गए हों। ये तो बहुत अच्छा काम किया भैया आपने, लाइट वगैरह बढ़ा दी। मेरी हाइट पाँच फुट दस इंच है, तो अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये कितनी ऊंची गाड़ी है। मुझे लगता है कि शायद जो मैं महसूस कर पा रहा हूँ, ब्रेजा के जितनी हाइट ही है इसकी, बहुत ज़्यादा हाइट तो नहीं है। लाइट्स भी नीचे ही दी गई हैं इसमें, अनलाइक THAR. डिफरेंशियल बीच में ट्रांसफ़र केस काफ़ी आगे है, टोइंग के लिए इधर और इधर दोनों तरफ। हम्म, बहुत बहुत जल्दी करोल बाग में ना Jimny के स्पॉइलर आने लगेंगे। अच्छा, इसके पीछे के जो रिवेट्स और नट्स हैं ना, उन्हें छुपाने के लिए एक अलग से केसिंग है ये ब्लैक कलर की। इसकी बूट प्रैक्टिकल लग रही है मुझे ज़्यादा THAR के कंपैरिजन। क्या बोलता है, क्या बोलते हो पब्लिक?
सही है। THAR में तो है ही नहीं।
THAR. अच्छा एक चीज़ और दिखाता हूँ तुम्हें, ये देखो, तो मैं जैसे ही इसको आगे करूँगा, ये देखना ये पॉपअप हो जाएगा। और ये फिफ्टी बाई फिफ्टी में है, सीट्स भी फिफ्टी बाई फिफ्टी में है इसकी। यहाँ पे ना एसेसरीज़ का लिखा हुआ है, accessories holes bolt size M six, यानी कि यहाँ पर इसके जस्ट अंदर जो नट्स हैं वो एम सिक्स साइज़ के हैं, या बोल्ट जो है वो एम सिक्स साइज़ के हैं। पार्ट शेयरिंग तो अभी भी है। अच्छा, ये स्पेयर व्हील आने की वजह से जो हार्डनेस आती है ना बूट ओपन करने में, वो इसमें भी है, लेकिन फिर भी ये फ्री है, काफ़ी इजीली कर पा रहा हूँ मैं। क्या बोलता है ये कितने लाख में आएगी? अगर दस लाख के अंदर अंदर कर दी ना तो मज़े ही मज़े हैं, लेकिन फिर ये सबसे सस्ती फोर बाय फोर भी हो जाएगी, तो दस लाख के अंदर तो चांसेस काफ़ी कम लग रहे हैं मुझे इसके। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज हमारे साथ में जो प्रोडक्ट है, it is the Maruti Suzuki Jimny. अब ये जो प्रोडक्ट है वो नेक्सा आउटलेट पे बिकेगा और दो वेरिएंट में अवेलेबल है, Zeta वेरिएंट एंड, uh, यहाँ पर Alpha वेरिएंट, दोनों ही मैनुअल एंड ऑटोमेटिक दोनों Transmission में आएगा। बट सैडली Maruti Suzuki ने इसको फोर स्पीड automatic Transmission के साथ में लॉन्च किया है, जबकि they are already having six speed automatic transmission Brezza में आता है, ग्रैंड विटारा में आता है, तो वो यहाँ पर एड ऑन नहीं है। लेकिन हम Jimny के बारे में बात कर रहे हैं तो क्यों ना स्टिक करें Jimny तक ही। देखो इस वॉक रन में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसके डायमेंशंस हैं, इंटीरियर में स्पेस कैसा है, बूट कैसा है, ये सारी चीजें मैं बताऊंगा।
और अगर आप भी Jimny देखना चाहते हैं तो आ जाइए नेक्सा के आउटलेट में, दिल्ली एनसीआर में अभी जो है वो डिस्प्ले हो रही है, वहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले first come first front look के बारे में बात करते हैं। अब ये जो फ्रंट लुक है वो हालांकि आपको टिपिकल Maruti सुजुकी स्टाइल नहीं नजर आएगा, क्योंकि ग्रिल में जो है वो स्लैंट्स हैं जो Maruti सुजुकी अक्सर स्लैंट्स देते हैं, बट वो डिज़ाइन जो है वो रेक्टेंगुलर अक्सर तौर पे नहीं रहते, वो अलग तरीके के स्लैंट्स रहते हैं। या तो आपको हनीकॉम्ब स्ट्रक्चर्स यहाँ पर आ जाते हैं, या अगर आप जनरली देखें तो आपको क्रोम जो है वो स्ट्रिप यहाँ पर आ जाती है। यहाँ पर ये नहीं है, क्रोम का हालांकि इस्तेमाल किया गया बट स्लैंट्स इंट्रोड्यूस हो गए हैं और इसके अंदर जो है वो हनी कॉम्ब का इस्तेमाल किया गया। तो पैटर्न जो है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऑल्सो कुछ सेटिन फिनिश देने की यहाँ पर कोशिश की गई इसके ग्रिल पे, तो वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। और क्योंकि एक dual-tone ट्रीटमेंट से मिलती है, dual-tone टेक्सचर यहाँ पर जो है वो मिलता है, वो आपको नज़र आएगा। एक यहाँ पर जो है वो टर्न इंडिकेटर ऑफर होता हुआ नज़र आ रहा है आपको इधर। और यहाँ पर ये जो हेडलाइट टेक्नोलॉजी है, एलईडीज का इस्तेमाल किया गया है, डीआरएल आपको मिलती है प्रोजेक्टर हेडलाइट सेटअप के साथ में। एक वॉशर भी दिया गया है ताकि जब भी आप ऑफ रोड कर रहे हो तो आपको जो है वो उतर के बार बार पूछना ना पड़े इसकी हेडलाइट यूनिट, तो आप स्ट्रेट अवे इन जेट्स का इस्तेमाल कर सकते हो, वॉशर जेट का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर फॉग लैम्प यूनिट जो है वो आपको हेलोजन ही मिलने वाली है और कुछ इस तरीके का इसका जो है वो बम्पर जो है वो ऑफर होता हुआ नजर आएगा। तो काफ़ी अच्छी लग रही है। और इंजन ऑप्शन के बारे में ज़रा बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर बूट खोल के आपके दिखाता हूँ। तो नीचे जैसे कि हमेशा से Maruti सुजुकी का एक पैटर्न रहा है कि वो इंजन को एक्सेस करने के लिए अक्सर तौर से ड्राइवर साइड में राइट साइड के नीचे वाले पोर्शन पे ही जो है वो ऑफर करती हैं। तो ये पहले खोलते हैं। So this is the hood, और ये जो हुड है वो डिसेंट अमाउंट ऑफ वेट रखता है, बहुत ज़्यादा लाइट नहीं है और बहुत ज़्यादा जो है वो you know wait भी नहीं है इसके अंदर। सो, सबसे पहले तो इसको लगाते हैं और मैं आपको बताता हूँ जल्दी से कि ये एक फाइव लीटर का पेट्रोल नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है जो 103 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है और तकरीबन एक सौ सैंतीस न्यूटन मीटर का टॉर्क। और अगर हम बात करें ये फोर स्पीड एटी और एक फाइव स्पीड मैनुअल Transmission के साथ में भी ऑफर किया जाता है। सो, डीजलाइजेशन के विरुद्ध हो चुके हैं Maruti सुजुकी, कभी भी डीजल इंजन जो है वो जब से बी एस सिक्स आए हैं तब से तो नहीं मिल रहा, उससे पहले से भी उन्होंने डिसकंटिन्यू कर दिया था। तो डीजल इंजन ऑप्शन नो। क्या चीज़ और आपको नहीं देखने को नजर आएगी, एक तो आप ये टायर सेट देख रहे हैं ना, ये आपको 15 इंचर्स ही मिलेंगे, लेकिन इनकी विड्थ आपको काफ़ी मोटी मिलेगी। 80 प्रोफाइल के टायर्स हैं ये और 195 सेक्शन है। मुझे जहाँ तक फील ये है कि आप आफ्टर मार्केट लगाना बेहतर इसके अंदर जो है वो पसंद करने वाले हो, क्योंकि थोड़ी स्किनी लग जाते हैं कंपैरेटिव टू अ off-roader. और ऑब्वियसली जब आप टायर अपग्रेड कराते हो तो ओवरऑल लुक भी जो है वो गाड़ी का एनहांस ज़रूर होता है। ध्यान रखिएगा कि व्हील आर्चेस से जो है बाहर ना आए, क्योंकि it is illegal in India. और जब आप कुछ टायर्स ऐसे लगवा लेते हैं जो इलीगल हैं तो चलान होने के चांसेस आप काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देते हैं, या इंजन या कार सीज होने के चांसेस काफ़ी बढ़ा देते हैं। ये देखिए प्लास्टिक की क्लैडिंग है, थ्रू आउट द बॉडी जाती है, पीछे तक जाती है, ताकि अननेसेसरी का जो है वो रस्ट वगैरह इसके अंडर बॉडी पे या you know नीचे में जो है वो ना लग सके। और अगर आप देखें तो रिक्वेस्ट बटन इधर भी दिया गया है, पैसेंजर साइड भी दिया गया है। That is the best part which differentiated from Thar. Mahindra Thar में जो है वो आपको रिक्वेस्ट बटन नहीं दिए जाते। इनफैक्ट महिंद्रा थार में जो फ्यूल लिड है वो भी आपको अंदर नहीं दी जाती है, तो आपको जो है चाबी मैनुअली जो है वो यहाँ पे फ्यूल लिड खोलनी पड़ती है दोस्तों। अब मैं यहाँ पर अगर बात करूँ तो यहाँ पे आपको पियानो टच मिलता है और ये जो पियानो फिनिशिंग है काफ़ी अच्छी लगती है, dual-tone ट्रीटमेंट देती है पूरी गाड़ी को। एंड ये ऑटो एडजस्टमेंट के साथ में भी अवेलेबल है, तो आप इलेक्ट्रिकली इनको एडजस्ट कर सकते हो और अगर आप चाहें तो इनको जो है वो बंद भी कर सकते हो। तो electric adjustment and auto fold के साथ में जो है वो गाड़ी अवेलेबल है फिलहाल। तो फिलहाल इसको बंद कर देते हैं और चलते पीछे की तरफ। यहाँ अगर आप देखेंगे तो एक क्वार्टर मिरर आपको ऑफर किया गया है ताकि आप बूट में झांक सके, ताका झांकी कर सके क्या क्या सामान रखा हुआ है। और इससे थोड़ा सा एरी नेचर भी आता है, बट तब ज़्यादा आता है जब ये पार्ट बन जाता है सेकंड रो का। बट ये सेकंड रो तक बहुत ज़्यादा you know अपना रोल अदा नहीं कर रहा, तो इस वजह से यहाँ आप ऐसे करके झांक सकते हैं कितना कितना लगेज जो है वो आपका आया हुआ है। एनीवे anyway, जो स्पेयर व्हील है वो भी सेम डायमेंशंस के साथ में आता है, but it is a steel wheel, ये एक you know alloy wheel नहीं है। पीछे से अगर आप देखेंगे तो हाई माउंटेड स्टॉप लैंप्स हैं, dual tone treatment, washer jet, wiper jet, defogger unit, वो सारे तमाम फीचर्स मिलते हैं जो आपको रियर में किसी भी एक कैपेबल कार में जो डेली कम्यूट में भी आती है उसमें मिलने चाहिए, एक ऑफ रोडर में मिलने चाहिए। यहाँ पर जो है वो एक्स्ट्रा कवरिंग दी गई है ताकि अननेसेसरी ये जो बोल्ट्स हैं, जो रिवेट्स हैं, उनको यहाँ पे छुपाया जा सके। नीचे भी अगर आप देखें तो यहाँ पर भी ऑल ग्रिप की बैजिंग है। नीचे अगर आप बम्पर पे देखें तो टेल लाइट यूनिट दी गई है और दो सेंसर्स जिसकी एक सेंसर की डायरेक्शन ही कंप्लीटली चेंज हो गई है। तो आप यहाँ देखेंगे तो एक रिक्वेस्ट बटन दोस्तों आपको यहाँ पर भी मिलता है जो कि बूट का रिक्वेस्ट बटन है। तो ये लॉक हो चुकी है, अनलॉक कर देते हैं और अनलॉक जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ देखेंगे कि एक 208 लीटर का जो है वो Boot Space आपको ये ऑफर कर रही है। अब एक चीज़ और, अगर आप इस तरफ देखेंगे तो पार्ट शेयर्ड है, इसकी जो इल्यूमिनेशन लाइट है। एक अच्छा फैक्टर ये है कि 12 वोल्ट का डीसी सप्लाई यहाँ मिलता है, प्लस ये जो आप फिफ्टी टू फिफ्टी में You know split होने वाली सीट देख रहे हैं वो जिस तरीके से, हालांकि ये पूरा स्ट्रेट नहीं हो जाती है, इसका जो बूट है और जो ऑब्वियसली सीट हाइट है वो आपको Boot Space इंक्रीज करने में तो मदद करेंगे, बट ये स्ट्रेट नहीं होती है। देखिए किसी एक एंगल पे जो है वो जाके रुक जाती है, जो कि अक्सर तौर पे आप एस यू वीज़ में देखते हैं। तो इसको वापस लगा देते हैं और यहाँ अगर आप देखेंगे एक और लाइट भी जो है वो दी गई है दोस्तों। सो ये जो स्पेस है ये ज़्यादा प्रैक्टिकल मुझे लग रहा है, ये बूट जो है वो ज़्यादा प्रैक्टिकल लग रहा है कंपैरेटिव टू इस सेगमेंट में आने वाली जितनी भी ऑफ रोडर्स हैं या क्रॉस कंपटीशन भी देखें तो वो ये बूट जो है वो थोड़ा प्रैक्टिकल मुझे ज़रूर ऑफर होता हुआ नजर आ रहा है। तो इंटीरियर्स में चलते हैं दोस्तों। ये 208 लीटर का जो बूट है इसको करते हैं बंद and there we go inside. दोस्तों इनग्रेस करते हैं और देखो इनग्रेस में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मुझे लगता है कि किसी भी एज ग्रुप में जो है वो आपको जंप करना पड़ेगा या स्टेप पर लगाने की अननेसेसरी जो है वो ज़रूरत पड़ने वाली है। तो फुट स्टेप की ज़रूरत तो नहीं है, बट अगर आपको शौकीन तौर पर जो है वो लगानी है तो आप बिल्कुल वो तो यहाँ पर लगा सकते हैं। ये देखिए स्टेयरिंग आपको काफ़ी याद दिलाने वाला है पुरानी गाड़ियों में जो मारुति सुजुकी में आया करता था। और यहाँ पर आप देखेंगे तो काफ़ी सारे बटन्स हैं स्टेयरिंग पर ही, और इस तरफ भी राइट साइड में भी जो है वो बटन्स कंट्रोल जो है वो दिए गए हैं। आप वॉइस असिस्ट और साथ ही साथ आप जो है वो कॉल पिकअप एंड ड्रॉप के बटन्स देखेंगे। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो काफ़ी मैनुअल है और यहाँ से मैं इसको स्टार्ट कर देता हूँ। तो ये है कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। लेफ्ट साइड में टेकोमीटर, राइट साइड में स्पीडोमीटर, बीच में एमआईडी, ये देखिए डिफरेंशियल लॉक का बटन, डिफरेंशियल लॉक का dashboard symbol and low fuel efficiency. But जो अगर यहाँ पर अगर आप एमआईडी देखेंगे तो ये pure black and white MID आपको यहाँ पर ऑफर होती है। जो एमआईडी है ना उसको आप इधर से कंट्रोल कर सकते हो, तो there you go, अलग अलग ऑडोमीटर स्पीडोमीटर आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। आप चाहें तो ऊपर वाला सेक्शन यानी कि एवरेज स्पीड और ड्राइविंग टाइम और ये सारी चीज़ें, तमाम चीज़ें जो है वो यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। तो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव या डिजिटल तो नहीं आपको लगेगा, पर हाँ जो नेसेसिटी की चीज़ें हैं या नेसेसिटी के फीचर्स हैं उनको आप यहाँ पर ज़रूर देखेंगे, वो जो है वो मिस आउट नहीं किए गए हैं किसी भी तौर पे। जो touchscreeninfotainment सिस्टम है वो आपको काफ़ी हद तक नए वाले touchscreeninfotainment सिस्टम जैसा ही नज़र आएगा। आप चाहें तो यहाँ से इसको एमआईडी के तौर पर भी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हो, और जैसे कि एवरेज फ्यूल इकोनॉमी, रेंज, ये सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर भी दिखाई देता है। एंड ये ज़्यादा इंटरेक्टिव लगता है कंपैरेटिव टू एमआईडी यहाँ पर देखना, तो ये चीज़ ज़रूर है। और मैं जैसे इसको क्लिक करूँगा ये और भी ज़्यादा जो है वो आपको यहाँ पे इंफॉर्मेटिव होता हुआ नज़र आएगा। तो ट्रिप 5 आपके पास में बहुत सारी ऐसी जो है वो यहाँ पर देखोगे आप जो ट्रिप्स हैं वो आप अलग-अलग तौर पे जो है वो देख सकते हैं, रिफ्यूल के बाद में कितनी चली है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहीं मिलेगी। जैसे कि door open, parking brake, seat belt, low fuel, ये सारे ऑप्शंस आपको यहीं पर जो है वो मिलने वाले हैं। दोस्तों कुछ फीचर्स ऐसे हैं जैसे कि ये ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल यहाँ पर आपको ऑफर होता है, और जो बटन्स हैं ये इनका स्टाइल मुझे काफ़ी पसंद आया। और आपके पास में hill descent control, traction control, ये सारी चीज़ें, तमाम चीज़ें जो हैं वो यहीं पर ऑफर होती हुई नज़र आती हैं। इनफैक्ट आप 12 वोल्ट का DC supply and USB slot भी यहीं पर देखेंगे, 4 स्पीड ऑटोमेटिक Transmission भी और two H, four H and four low, ये सभी फीचर्स जो हैं वो, या फिर ये एक्स्ट्रा गियर लीवर यहीं पर ऑफर होते हुए देखोगे। एक आपको पार्क ब्रेक मिलेगा और ये जो है वो पीछे की विंडो के कंट्रोल्स है। अब मज़े की बात यह है कि ये जो कंट्रोल्स हैं और ये जो कंट्रोल्स हैं आपको अलग-अलग इसलिए दिए गए हैं कि ताकि आप आगे के यहाँ से कंट्रोल कर सकें, पीछे के यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। मुझे उम्मीद थी कि एक जगह आते तो ज़्यादा बेहतर होता, ताकि आप आगे पीछे के कंट्रोल्स कंफ्यूज ना हो। अक्सर तौर पे गाड़ी के जो है वो इस वाले पैनल पे, कंसोल पे जो है वो ये देखने को नज़र आते हैं। दोस्तों ये वाला जो कंसोल है, यहाँ पर आप विंडो पैनल पे अगर आप देखेंगे तो ऐसा कोई you know bottle holder वगैरह तो नहीं है, लेकिन आप मैगजीन होल्डर ज़रूर यहाँ पर ऑफर होते हुए देखोगे। एक ग्रैब हैंडल ज़रूर मिलता है जो कि अक्सर तौर पे आपको सारी गाड़ियों में मिलता है। इधर अगर आप देखोगे तो वॉशर जेट का जो है वो आपको बटन दिखाई देगा एंड आइडल स्टार्ट स्टॉप के साथ में ओआरवीएम के सारे कंट्रोल्स इधर ही जो है वो यहाँ पे ऑफर किए गए हैं। इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन आपको यहाँ पर मिलता है और वो तमाम जो एक्चुअली इल्यूमिनेशन से रिलेटेड, जैसे कि आपको हेडलाइट लेवलर आपको यहाँ पे मिलेगा जिसकी रीडिंग 5 तक जाती है, वो सारी चीज़ें इधर ही ऑफर होती हुई नज़र आएंगी। और यहाँ पे हैजार्ड लैंप आपको मिलने वाला है और ये जो ग्लव बॉक्स है ये भी आपको मिलेगा। डीसीएम साइड का ग्लव बॉक्स है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन हम इसको छोटा भी नहीं कह सकते क्योंकि थोड़ा डेप्थ ज़्यादा है। और यहाँ पे कूल्ड ग्लव बॉक्स का ऑप्शन नहीं मिलता है। और यहाँ एक ग्रैब हैंडल ज़रूर आपको ऑफर होता हुआ नजर आएगा जो आपको ऑफ रोड करते टाइम काफ़ी मदद करेगा। हालांकि किसी प्रकार का ग्रैब हैंडल इसके ए पिलर पे नहीं, नहीं दिया गया है, दोनों साइड ही। ये जो सीट्स हैं काफ़ी कुशनी सीट्स हैं, इनमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि आपको पसंद ना आए, काफ़ी कुशनी लगती हैं मुझे और ग्रैब करके मुझे यहाँ पर बैठती हैं। हेडरूम भी अच्छा खासा है और रिक्लाइन एंगल भी आपको यहाँ पे मिलता है, तो आगे पीछे टू एंड फ्रो आप यहाँ पे मूव कर सकते हैं। और अमेजिंग कार। इसके बाद सेकंड रो के बारे में ज़रा बात करते हैं। सेकंड रो में चलते हैं, वहाँ ज़रा जानते हैं कैसी सिचुएशन है। दोस्तों जैसे कि मैंने बताया था कि इनग्रेस करना is not problematic at all, तो आप इनग्रेस ईजिली कर सकते हैं। रिक्लाइन एंगल और अंडर थाई सपोर्ट के ऊपर थोड़ा काम किया जा सकता था, मुझे ऐसा लगता है। रिक्लाइन एंगल जो है वो ऑलमोस्ट 90 डिग्री पे है, अ, मैं कहूँगा तकरीबन 80 डिग्री के आसपास होना चाहिए इसको, और वो 10 डिग्री का डिफरेंस मैं नोटिस कर पा रहा हूँ। हो सकता है कि जब आप इसको मेज़र करो तो वो 80 की जगह 85 डिग्री या फिर 75 डिग्री भी हो। Completely agree with that fact also. और यहाँ अगर आप देखेंगे तो आपके पास में एक रीडिंग लैंप ऑफर किया गया है। दिस इज़ गुड, यानी कि फ्रंट में भी है और रियर में भी है। ग्रैब हैंडल मिलता है, लेकिन कोट हुक वगैरह नहीं है, क्योंकि ये एक लाइफस्टाइल व्हीकल है और आप इसको ऑफ रोड तौर पे जो है वो ज़्यादा जानते हो। अब यहाँ पर जो है विंडो के कंट्रोल्स दिए गए हैं और वो विंडो पैनल पर ही है, और यहाँ पर भी कोई भी बॉटल होल्डर वगैरह या कुछ इस तरीके का स्टोरेज स्पेस जो है वो नहीं मिलता है। दो कैन होल्डर्स आपको ज़रूर यहाँ मिलेंगे। अब क्योंकि ये एक ऑफ रोडर है और इसको बहुत ज़्यादा कंफर्ट से आप रिलेट नहीं कर सकते, यही रीज़न है कि इसके अंदर जो है वो सेंटर आर्म रेस्ट भी नहीं आता है। प्लस सेंटर आर्म रेस्ट होने के लिए सिक्सटीज़ टू फोर्टी की सीट्स होती हैं अक्सर तौर पे, बट ये फिफ्टीज़ टू फिफ्टी की सीट्स हैं, तो यहाँ पर इसलिए भी आपको सेंटर आर्म रेस्ट नहीं ऑफर किया जा रहा है। अब इन सीट्स के एंगल्स को आप जो है वो एडजस्ट नहीं कर सकते हो, आप आगे और पीछे जो है वो एडजस्ट नहीं कर सकते हो। यहाँ पर जो है वो एक फ्लोर हम्प ज़रूर इंट्रोड्यूस हुई है, जो जो एक्चुअली तब प्रॉब्लमेटिक होती जब यहाँ पर पांच लोग बैठ पाते। अब तीसरी रो में जो है वो इतने लोग मुझे उम्मीद थोड़ा कम लगती है कि यहाँ पर बैठ पाएंगे, तो इसी वजह से जो है वो चार लोगों के लिए ज़्यादा सूटेबल यहाँ पर रहने वाली है। So yes, this is it. Second row का कंफर्ट भी हम कंपेयर करेंगे और फर्स्ट रो का कंपेयर भी जो है वो यहाँ पर करने वाले हैं और गाड़ियों से, तो उसकी प्लेलिस्ट मैंने बना चुकी है और आने वाले टाइम में एक दो प्लेलिस्ट और बनेंगी, तो आप वो भी ज़रूर देखना ना भूलें। सो, हम मिलेंगे दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ में। आप तब तक अपना ध्यान रखें, सुरक्षित चलें। Until for next time, bye bye, keep loving car, bike, whatever vehicle you are having, drive safe guys.